नमस्कार दोस्तों आप सभी के शड़ी फोर यूपेसी पीसे से में स्वागत है सत्तर बीपेसी के पीटी के तियारी के लेकर MCQ प्रैक्टिस मैंने सुरू करवाया था उसी का नेक्स्ट वीडियो है आज और आज हम लोग इस वीडियो में और कुछ सांदार MCQ करेंगे MCQ करने के तरीकों को भी सीखेंगे किस प्रकार से हल किया जाता है एक्जाम में कोशन व्याख्या को समझेंगे आपसंस को समझेंगे कई बार क्या होता है कि इस साल के आपसंस अगले साल सवाल बना दिये जाते है तो अगर आप चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ये PDF मैं अफिसल स्टडी फॉर UPSC पीसेस चैनल पर दे चुका हूँ जिसमें 16,000 लोग है वहाँ पर आपको इसका PDF मिल जाएगा तो वहाँ पर जूर सकते हैं साथ में हमारा टेस्ट सीरीज भी शुरू हुआ है दो टेस्ट अभी हुआ है यकीन मानिये बहुती सांदार टेस्ट रहेगा आपके लिए कुछ उसकी कमियां भी है जैसे टाइपिंग एरर वगर है उसके बारे में भी पता चला है मुझे बाकी उसमें कोस्टन बहुती सांदार मिलेंगे आपको बहुती सांदार मिलेंगे तो उससे अगर आप जूरेंगे तो बहुत बेनिफिट होगा उसका link आपको मैं description में दे दूँगा बहुती आसान सा price है 4.99 रुपे है अगर आप paid group अगर हम add है और अगर आप paid में नहीं add है तो 6.49 रुपे में आपको 25 टेस्ट मिलेगा चलिए शुरू करते हैं देखिए सवाल क्या है ये UPSC PYQ का book है अगर आपको UPSC, BPSC के लिए practice करना हो 70 BPSC के लिए practice करना हो कई सारे बच्चों का message आता है कहां से practice कर सकते हैं सबसे पहला स्रोत रखिए आपका घटना चकर इसको जरूर लगाना है किसकी subject का लगाना है History, Policy, Geography और Science इन चार subject का घटना चकर अगर आप लगा कर जाते हैं तो नी संदेह बिना किसी संदेह के exam में आपको guaranteed है कि मदद मिलेगा ही मिलेगा इसके लाबा NCRT MCQ कर सकते हैं NCRT MCQ कीजिए खासतोर से science का जरूर attempt कीजिए NCRT MCQ History वगर का थुरा से skip भी कर सकते हैं आप चाहे तो Science का NCRT MCQ मस्ट है चैनल पर upload है वीडियो अब description में मिल जाएगा आपको इसके लाबा UPSC, PT, PYQ को try करेंगे इसके आपको elimination वगरा सीखने का मौका मिल जाएगा जो मैं आपको करवा रहा हूँ Test Series 20-30 लगाना है मातर बहुत जादा तो 30 नहीं तीन बार इसको लगाना है कम से कम जिससे क्या हो कि भई आपका पूरा से लेबस दो-तीन बार revise हो जाए ति थोरा सा सुरू में मैंने guidance दे दिया है कि इस प्रकार से आपको MCQ practice करना चाहिए अभी आप PT का पर है या मेंस का पर है अगर आपके answer rating बहुती सार्प है बहुत अच्छी है फिर भी आप सब्ता हमें एक दू answer लिखिये ही लिखिये क्योंकि अभी जून का ही महीना चल रहा है और 30 September को आपका exam है answer rating नहीं आता है सब्ता हमें पांच दिन कम से कम answer rating कीजिए एक आध answer तो रोज लिखिये जिससे आपकी लेखन सैली भी अच्छी हो और आप परहे भी बांकी समय आप MCQ practice कर सकते हैं ओके चली सवाल देखी क्या है और सवालों के साथ साथ मैंने पिछले बीरियों में सिखाया था कि किस प्रकार इस उत्तर निकालना होता है जब सबसे पहले जो सही है उसको अलग कर लीजे जो correct है जो wrong है उसको अलग कर दीजे आपका answer अपने आप निकल कर आ जाएगा अगर एक statement पता है कि ये guaranteed गलत है तो उसको पहले option में से निकाल दीजे जिससे आपके पास में चुनाव करने में थोड़ा से सही रहेगा राज्य के नीतिने सक तत्तों के बारे हम निम्रखित कत्मों पर विचार कीजे ये तत्तों देश की समाजिक आर्थिक लोकतंत्र की व्याक्या करते हैं इन तत्तों में अंतरविष्ट उपबंध किसी नियाले द्वारा प्रवर्तिनी ए enforceable नहीं है नियाले उसको enforce नहीं कर सकती है अगर DPSP का सरकार ने लागू नहीं किया है दोनों के दोनों के सही होंगे इसका answer C हो जाएगा सम्विधान के भाग चार में किस भाग में है बंधों भाग चार में DPSP की चर्चा की गई है DPSP क्या है तो दरसल में हमारे सम्विधान निर्माता इस देश के लोग बहुत सारा अधिकार देना चाहते है हम तुरत तुरत गुलामी सा आजाद हुए थे नय नय आजाद हुए थे हम सब कुछ देना चाह रहते है अपने देश के नागरिकों को लेकिन हमारे पास उतना संसाधन नहीं था ना तो राजनितिक जागरूता थी ना तो सेक्षिनिक जागरूता थी ना तो देश के पास में आर्थिक संसाधन था उन्होंने इंतिजाम ये किया कि भाग तीन में तो उन्होंने मूल अधिकार दे दिया लेकिन भाग चार में वो अधिकार दे कर रख दिये वो चीजें लिख कर रख दी जिसको भविस में लागू किया जाना है ये दोनों जब एक दूसरे को पूरक के तोर पर काम करते हैं तभी किसी व्यक्ति का संपुर्ण विकास संभव हो पाता है इसी कारण से DPSP का अवधारना लाई गई लेकिन इसको एंफोरसिबल नहीं बनाया गया नहीं तो हमारे समिधान के दौर अगर एंफोरसिबल होता ताँ बहुत सारे कानून जैसे समान नागरिक संहिता आच देस में लागू होते भारत के समिधान में अंतराष्ट्य सांतिय और सुरक्षा को विर्दी की कहां पर उल्लिक किया गया है, ये सवाल पिछले वीडियो में भी हमने किया था, बताईएग अजरा इसका एंसर क्या हो जाएगा, राज्य के नीती के निदेसक तत्व में इसका उल्लिक किया गया है, ये आपको उदारन मिलता है कि UPSC PT में भी सवाल रिपीट होते हैं, UPSC PT में भी सवाल रिपीट किये जाते हैं, एक ही सवाल तीन तीन चार चार बार पूछा गया है, इसका एंसर हो जाएगा B, कुछ देर पहले ही मैंने ये सवाल करवाया था आपको, अगला सवाल देखे क् भारत के सम्मिधान के उदेश्यों से एक के रूप में आर्थिक न्याय का किसमें उपबंध किया गया है, मैंने आपको समझाया था कि आर्थिक न्याय कहां पर है, एक तो है भई, DPSP में आर्थिक और समाजिक न्याय की बात, और दूसरा DPSP के लावा प्रियंबल जो है उद्यसिका, उसमें समाजिक, आर्थिक और राजनितिक न्याय की बात की गई है, न्याय कितने परकार के हैं हमारे प्रियंबल में, सौतंदरता कितनी परकार की है, ये सब चीजें कंठस्त होना चाहिए, याद होना चाहिए, इसका एंसर B हो जाएगा, अगला सवाल देख अभी मेरे पास जो पीडियफ है उसमें कीजिये, मैं बाइलिंग्वल भी कराने के पूरी कोछिस करूँगा, भारत के समयधान के अंसार निम्य से कौन सा देश के सासन के लिए अधार भूत चीज़ क्या है, देश के सासन के लिए अधार के प्रदान करता है कौन, तो सासन का अधार भूत परदान करता है अधार परदान करता है 37 अनुक्षे 37 असपर स्टूप से लेक किया गया है कि भाग चार में अंतरविष्ट उपबंद किसी नयालक दोरा प्रिवर्तनिय नहीं होंगे किन्तु फिर भी इस भाग में अधिक अधिक अधित तत्तो देश के स सासन के मूलभूत हैं और सरकारों का ये दाईत तो होगा जैसे आपका करतब्ब किसमें लिख़ा हुआ है 51 के कौ में लिखा हुआ है मूल करतब बे उसी प्रिकार से सरकार का करतब बे क्या लिखा हुआ है कि भई सरकार जो है वो DPSP का पालन करवाएगी DPSP को लागू करेगी अगर नहीं लागू करेगी तो डॉक्टर अम्बेर करने क्या बोला था कि उसको जनता को जवाब देना परेगा कि D और कल्यांकारी राज्जी की अब धारना भाग चार में हमें मिलता है भारतु सम्मेधान में प्रतियस्थापित राज्जी के नीति के निदेस्क ततोक अंतरगत नेमलिखित प्रावधानों पर विचार किजिए चलिए विचार करते हैं काफी सारे स्टेटमेंट हैं तो हम इसमें से eliminate करेंगे कि भई कौन सा सही है कौन सा गलत है क्या सही पूछा है कि क्या गलत पूछा है सबसे पहले यही देखिए उप्युक्त में से कौन से गांधिवादी सिध्धानत है आपको पता होगा कि हमारे DPSP में गांधिवादी सिध्धानत है समाजवादी सिध् की रक्षा करना यह हमारे संम्मिधान क्यार्टालीस में बताया गया है इसको माना जाता है कि दक्षिन पन्थी बिचारों से प्रभावित होकर रखा गया था समाजवाद के मी तत्तो है य nell जो सरमे को सजूरे मुद्दी समाजवावत नागरिक सिविल सहिंता सुरक्षित करना अग गांधीवादी पूछा है तो क्या ये सही होगा मेरे हिसाब से बताइए इसका एंसर क्या हो जाएगा पहला काट दीजिए पहला तो लिबरल का है भाई गांधीवादी का तो होगा ही नहीं एंसर निकल गया हमने पढ़ा भी न हमारा एंसर निकल रहा है तो हमें एक का पता था कि समान नागरी सहीता गांधी जी की दर्सन में नहीं है भई वो तो था लिबरल दर्सन में डॉक्टर अंबेड कर इसके बहुत बड़े मुखर रूप से लागू करने वाले लोगों से एक थे लेकिन नहीं लागू करवा पा अगला सवाल देखे क्या दिया हुआ है अगला सवाल यहां पर आपसे पूछा गया है कि निम्न से कौन सी लोक सभा की अनन्य सक्तिया है लोक सभा की अनन्य सक्ति है अनन्य सक्ति है उसकी आपात की उद घोसना का अनु समर्थन करना क्या आपात काल की घोसना का समर्थन के बुरुद और विस्वास प्रस्ताव पारित करना और विस्वास प्रस्ताव तो केवल और केवल लोकसभा में ही पारित होता है तो ये तो सही होगा गुरू इन दोनों को हमने काट दिया दूसरा तो गैरेंटेट सही है अब तीसरा सही है कि नहीं अगर हमने ये देख लिया पहला देख लिया सही, तो फिर क्या हो जाएगा, हमें ये पता चल जाएगा कि इसका एंसर क्या होगा, और अगर हमने दो अप्सन काटा है, यानि कि तीसरा तो गारेंटेट गलत था इसमें, इसलिए वो सारे अप्सन कट गे जिसमें तीन तीन था दिया हुआ, आपात की अनुसमर्थन केवल क्या राजसभा में, ये लोकसभा में ही किया जाता है, नहीं, ऐसा नहीं होता है, आपको पता होगा कि 112, 112 होता है, लोकसभा से एक महिने के भीतर, राजसभा से दो महिने के भीतर, इसी प्रिकार से होता है साइद कि उसको अनुसमर्थन मिलना आवश् प्रशक होता है तियानि कि लोग सभा और राज सभा दोनों सो उसको अनुसमर्थन करना होता है इसका एंसर क्या हो जाएगा बीसका एंसर हो जाएगा पहला गलत दिया हुआ है ये ट्रिक के लिए 122 बताया है मैंने आर्टिकल नहीं है वो देखे क्या है मंती परसद के विरुद और अविस्वास परस्ताव केवल लोग सभा में लाया जा सकता है जब लोग सभा मंती परसद के विरुद एक और अविस्वास परस्ताव पारित करती है तो सभी मंतरी जिसमें राज सभा के मंतरी भी सामिल है को त्याग पतर देना परता ता कथन दो तथा उपस्तित या मद्दान करने वाले संख्यां कि दो बट्टा तीन बहुमत से पारित करना होता है जो बिसेस बहुमत होता है उससे इसको पारित करवाना पड़ता है दोनों सदन से राष्टिया पातकाल की घोसना को संसद के प्रतेक सदन के समक्ष रखा जाता है एक महि एक अंदर इसको संसद के दोनों सद्मों से पारित करवाना अनिवारी होता है अनिवारी होता है इसको जरूर ध्यान रखिएगा परिनामता अपात की उद्गोसना का उन्हों समर्थान लोकसभा तर राजसभा दोनों दोरा किया जाता है यह लोकसभा के अनन्य सक्ति नहीं ह एक है आपका आविस्वास पस्ताव और एक मनी बिल आर्टिकल 110 के तहरे जो सक्तियां होती है इसमें भी लोकसभा को जादा सक्ति मिला हुआ है राश्क पती पर महाभियोग दोनों सदन में सुरू किया जा सकता है अगला है भारत में दल बदल संबनिस जो कानून है उसके बारे मांब को बताना है यह कानून वे निर्देश्ट करता है कि कोई नाम निर्देश्ट विधायक सदन मिन्युक्त होने के 6 माँ के अंदर किसी राश्यतिक दल में सामिल नहीं हो सकता अगर किसी को नॉमिनेट किया गया है किसी सदन के सदस्य को नॉमिनेट किया गया है तो छे महिने के अंदर किसी दूसरे रायनितिक दल में नहीं जा सकता है छे महिने के बाद जा सकता है क्या यह स्टेटमेंट सही है यह कानून कोई समयावधी नहीं देता जिसके अंदर पीठासीन अधिकारी को दल बदल मामला विनिस्चित करना होता है दल बदल से जुरी हुई चीजों पर जो अधिकार है डेसीजन लेने का वो किसके पास में है तो पीठासीन अधिकारी राजसभा में है तो राजसभा के चीफ और लोगसभा में है तो speaker महोद है ये लेकिन समय bondation नहीं लगाता है क्या speaker कितने दिन में फैसला लेना है राज सभा कितने दिन में फैसला लेना है या विधान सभा के जो अध्यक्षा उनको कितने दिन में फैसला लेना है ये time bondation करता है क्या नहीं करता है ऐसा statement में बताया गया है क्या इस सही होगा आपको लगता है कि सही होगा देखिए इसका एंसर क्या है इसलिए जब मैं दल बदल वगर पढ़ाता हूँ तो आपको बोलता हूँ ज़रा ध्यान से पर हो ध्यान से पर हो क्यों बोलता हूँ क्योंकि इस स्टेटमेंट इसी प्रिगार से ब आयोगी घोसित किया जा सकता है, कब किया जा सकता है, कि 6 महीने के समापती के बाद कोई मनोनी सदस किसी रायतिक दल में सामिल हो जाता है, तो नॉमिनेटेड सदस जो है, अगर उच्छे महीने के बाद कहीं पर सामिल होगा, 6 महीने से पहले सामिल हो गया, तो कोई बात नहीं लेकिन छे महीने के बाद अगर वो किसी रायतिक दल में सामिल होगा तो उसकी सदसे तारद कर दी जाती है अयोग घोसित कर दिया जाता है जब कि यहाँ पर या क्या लिखा हुआ था कि कोई नाम निर्दिस नॉमिनेटेड विधायक सदन में नियुक्त होने के छे माह के अंदर किसी रायतिक दल में सामिल नहीं हो सकता है छे माह के बाद अगर वो सामिल होगा तो उसको अयोग घोसित कर दिया जाता है इसको ध्यान के बारे में आपको देखना है कि कौन सा Esto stumble य है चार चार अओर में दिये गए हैं लोगसभाक उपाध्यक्ष लोगसभाह के कारे पद्धति और कारे संचालन नियमों के अंसार उपाध्यक्ष का निर्वचन या तो मुख्य विपक्षी दल से या सासक दल से होगा या उपबंद किया गया है क्या भारत में कि लोकसभाग उपाध्यक्ष का निर्वचन मुख्य विपक्षी दल से या सासक दल से होगा सदन के बैठक अध्यक्षता करतेस में उपाध्यक्ष की सक्ती वैसी ही होती है जैसे के अध्यक्ष की और उसके विनिरनेओं के बिरुद अपील नहीं हो सक्ती इसके जो निरने हैं उसके बिरुद अपील नहीं हो सक्ती दोनों की सक्ती समान होती है क्या उपाद्यक्ष के न्युक्ति के बारे में सुवस्थापित संसद्य पधतिया है कि प्रस्ताव अध्यक्ष द्वारा रखा जाता है और प्रधानमंत्री द्वारा विधिवत समर्थित होता है उसी काधार पर भारत में उपाद्यक्ष के न्युक्ति होती है कितना डीटेल में सवाल पूछा गया है ये अगर BPSC इम पूछ लिया तो फिर तो भई काम तमाम ना इधर के रहे ना उधर के रहे बताईए इसका एंसर क्या होगा पढ़िए इसमें से ट्रिक को जरा ढूंड़िये ट्रिक को ढूंड़ कर आप्सन निकालेंगे तो आसान रहेगा देखें यहां पर क्या लिखा हुआ है दूसरा स्टेट्मेंट जरा ध्यान से पढ़िएगा यहां पर लिखा गया यह औग्यापक उपबंधिक है कि लोकसभाक उपाध्यक्ष के रूप में किसी प्रत्योगी का निर्वचन या तो मुख्य विखाक्षी दल से होगा या सासक दल से होगा इस परकार से नहीं है दस में लोकसभाद तक यह था कि भैई दोनों एक ही दल से होते थे उसके परत साच से एक सामान रूप में प्रकरिया बन गई है लोक सभाक उपाध्यक्ष जो होते हैं वो विपक्षी दल से होते हैं सामाने प्रकरिया बन गई कोई इस प्रकार का उपबंध नहीं किया गया है उपबंध नामक चीज है तो पहले ही इसको काट देंगे ध्यान से परहेंगे तो आपको पता चल जाएगा तो दूसरा काट य इसके बारें पढ़ते हैं किसका एंसर क्या होगा क्या है इसका एंसर एक और तीन दिया है चौथा क्यों गलत दिया हुआ है उपाध्यक्ष का चुनाव लोक सभा द्वारा ही अपने सदवस्यों से किया जाता है स्पीकर के चुनाव के बाद डिप्टी स्पीकर का भी चुनाव होता है इसलिए इस परकार का कोई ये परधान मंतरी के पद होगा लोगसभा का अध्यक्ष परस्ताव रखेंगे इस तरह के चीजें नहीं होती है लोगसभा के मेंबर्स जो हैं वो आपसे वोटिंग करके उपाध्यक्ष और अध्यक्ष का चुनाव करते हैं अभी कुछ दिनों के पसाथ ही लोगसभाध्यक्ष का फिर से चुनाव होगा इस परकार का कोई भी भारत परमपरा नहीं है इसलिए चार भी असत्य होगा पहला और तीसरा इसका सही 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 स्टेटमेंट हो जाएगा आपको मैं एक चीज और बोलूँगा जब भी आपको इस तरह के सवालों कन्फ्यूजन हो तो अगर आपको चौन्था नहीं पता है तो पहले को पर लीजे बार बार की क्या है भी क्या है उसके पर सासा को समझ में आ जाएगा नहीं तो अगर इस तरह के स्टेटमेंट फसते हैं तो किरपया करके तुका ना मारा करें आगे बर जाया करें वो ज़्यादा सही रहता है भारत में ऐसा कोई कानून नहीं है जो प्रतियासियों को किसी एक लोकसभा चुनाव में तीन निरवाचन छितरों से लरने से रोकता है क्या ऐसा कोई भारत में कानून है कि एक मान लिजिय मोदी जी हैं मोदी जी बनारश से भी खरे हो जाएं मोदी जी दर्भंगा से भी खारे हो जाएं मेरे सहर से तीसरा कौन सा हो गया भई कन्या कुमारी से भी खारे हो जाएं क्या ऐसा कोई भारत में चुनाव है कानून है कि रोक दे इनको भारत में सा कोई कानून नहीं है जो प्रत्यासियों किसी एक लोकसवा चुनाओ में तीन निर्वचन च्छेतरों से लडने से रोकता है उन्हें से क्यानवे लोकसवा चुनाओ में स्री देवी लाल ने तीन लोकसवा निर्वचन च्छेतरों से चुनाओ लड़ा था क्या यह आपको याद हो सकता है आपको लगता है आपको याद होगा वर्तमान नियमों का अंसार यदि कोई प्रत्यासी किसी एक लोकसवा चुनाओं में कई निर्वाचन छेतरों से चुनाओं लड़ता है तो उसकी पार्टी को उन निर्वाचन छेतरों के उपचुनाओं का खर्च उठाना चाहिए जिसे उन्होंने खाली किया है बसरते वसभी निर्वाचन छेतरों से बीज़ई हुआ हो आपको लगता है इस तरह का कुछ होता है उपचुनाओं का खर्चा पार्टी उठाती है क्या बठाईए कि जरा सोच कर इसका एंसर क्या होगा ओप्सन देख लीजिए ओप्सन है केवल एक, केवल दो, एक और तीन, दो और तीन अब जरा इसको पढ़ते हैं क्योंकि इसका एंसर भिवादित रहा है इसलिए इसको जरा धंग से पढ़ते हैं लोग प्रतिनेत अदिया मुर्ण से क्यावन की धारा स्तैंती साथ के प्रावधानक अंसार कोई व्यक्ती दो सदिक लोगसवाच हैतरों प्रतियासी नहीं बन सकता है इसलिए आपने देखा होगा कि मोधी जी सबसे पहली बार वड़नगर से भी खरे हुए थे और बनारस से भी खरे हुए थे जो राहुल गांदी जी है वो राइबरेली से भी खरे हुए हैं और वाइनाड से भी के लड़ते हैं मुलाइम सिंग यादा जी यह थे वाजमगर से भी लड़ते थे और एक और जगह से वो चुनाव लड़ते थे, अकसर लड़ते थे दो-दो सीट से, सुरक्षित करने के लिए, अपना कैंडिडेटर सुरक्षित करने के लिए, दो-दो जगह से लड़ते हैं, फिर उप चुनाव में भी अकसर उन्ही की पार्टी जीत जाया करती है, तो दो लाल 1991 के चुनाओं में केवल हरियाना के रोह तक लोक्सवा चेतर से चुनाओ लड़े थे हला कि 1989 में वे तीन सीटों रोह तक सीकर और फिरोजबूर से चुनाओ लड़े थे अता कथन दो भी सही नहीं है यदि कोई प्रत्यासी एकाधिक निर्वाचन चेतर से लोक्सवा ही नहीं था यहां पर ऑप्सन ही नहीं दिया गया था यूप एसी निस सवाल को हटा दिया था धातब है कि लोक्सवा आयोग ने इस प्रसन को मुल्यांकन से बाहर कर दिया था इसको जड़ा ध्यान में रखेगा इस सवाल को इस तरह के छोटे मोटे फैक्ट आपसे सही आता हूं में स्टेट्मेंट पर रहा हूं तब उसका इंपक्ट अलग परेगा जब आप पर रहे होंगे तो उसका इंपक्ट अलग परेगा इसलिए खुद से भी परहा कीजिए बीडियों रोक कर एंसर निकाला कीजिए उसके पस साथ मैं explain करूंगा ही समय ही तो लगेगा वो भारती जनता पाड़ी के सरकार बन रही है तो क्या उसका भी प्रतिनेत होगा सरकार में सरकार संसत के प्रति उत्तरदाई होती है और उसके द्वारा हटाई जा सकती है सरकार लोग के द्वारा निर्वाचित होती है उनके द्वारा हटाई जा सकती है लोग के द्वारा क्या जाईए जरा हटाईए सरकार संसत द्वारा चुनी जाती है कि निर्धारित समयावधी के पुर्ण होने के पुर्व हटाई नहीं जा सकती क्या ऐसा हो सकता है क्या अलकि निर्धारित समयावधी के पुर्ण होने से पुर्व नहीं हटाई जा सकती बताईए जरा इसका ए ये सब सब्द अगर लगा हुआ ने स्टेट में तो अक्सर वो गलत होता है, ये भी काट दीजे, सरकार संसत के प्रति उत्तरदाई होती है, उसके द्वारा हटाई जा सकती, ये तो थोरा मुरा सही लग रहा है, सरकार संसत द्वारा चुनी जाती कि निर्धारी समयदी के पूर्ण होने से पूर्व हटाई नहीं जा सकती, अटल विहारी बाजपई जी के तीन वार गॉर्मेंट गिरी थी, ऐसा कैसे हो गया, समय पूर्व भी हटा सकते हैं, लेरे तो डी भी इसका गलत होगे, इसका ऐंसर क्या हो जाएगा, केवल और केवल बी सही है यहाँ, अगर आप गलत को भी सेलेक्ट कर लेंगे तो भी आपका ऐंसर सही हो जाएगा, और सरकार किसके दूरा हटाई जाती है, तो नो कॉन्फिनस मुसन के दूरा, भारत के सम्विधान के अंसार कोई भी ऐसा व्यक्ति जो मतदान के लिए युग्य है कोई भी ऐसा व्यक्ति भारत के सम्विधान के अंसार किसी राज्य में छाह माहा के लिए मंत्री बनाया जा सकता है तब भी जबकि वह उस राजिक बिधानमल का सदस्य नहीं है कोई भी व्यक्ति अगर मतदान के लिए योग्य है तो मंद्री बनाया जा सकता है क्या वो पर ये फिर से सोचिए लोग प्रतिनित अधिनियामुन से क्यावन कंसार कोई भी ऐसा व्यक्ति जो दांडिक अपराद गंतरगत दोसी पाया गया है जिसे पांच वर्स के लिए कारावास का दंड दिया गया है चुनाव लडने के लिए अस्थाई तोर पर निरहर हो जाता है मतलब की अवैद हो जाता वो कभी चुनाव नहीं लर सकता है वो कभी चुनाव नहीं लर सकता है उसकी खतम हो गया उसका कंडिडेटर नहीं हो सकता है भले ही वो कारावास से मुक्त हो चुका हो अगर पांच वर्स के लिए कारावास का दंड दिया गया है तो उसके पसाथ वो चुनाव रहने के लिए अस्थाई तोर पर हट जाता है गया बदाईए मुझे जरा इसका एंसर क्या होगा पहली बात तो पहला स्टेटमेंट अगर फिर से परहेंगे कोई भी ऐसा वेक्ती जो मतदान के लिए योगी है लेकिन मंत्री बनने के लिए तो उसको पचीस वर्स से ज़्यादा काई हो चाहिए भई तो पहला तो गलत ही हो गया पहला तो गलत हो गया पहला गलत हो गया पहला काड़ दीजे पहला काड़ दीजे ऐसा नहीं होता है अगर वो जेल से छूटा है तो 6 वर्सों के लिए उस पर बैन लगता है 6 वर्सों के पर 7 वो फिर से चुनाव लड़ सकता है तो दूसरा भी गलत हो जाएगा इसका अंसर D हो जाएगा इसका अंसर D हो जाएगा तो छे वर्सों के लगले वह चुनाव नहीं लड़ सकता है अगला सवाल जरा ध्यान से पढ़िएगा और उसका ओप्सन भी मैं दिखा देता हूँ इसको जरा इलिमेट करके निकालिएगा भारत का राश्पती ऐसे अस्थान पर जिसे वह ठीक समझे संसद का सत्र आहूत आवान कर सकता है भारत का राश्पती महोदे अगर चाहें तो मनिपूर में संसद का सत्र बुला सकते हैं गया बदाईए भारत का संविधान एक वर्स में संसद के तीन सत्रों का प्राबधान करता है किन्तु सभी तीन सत्रों का चलाया जाना अनिवारी नहीं है भारत का सम्विधान में लिखा हुआ है कि तीन सत्र होंगे तीन सत्र एक वर्स में दिनों की कोई नियूंतम संख्या निर्धारित नहीं है जब संसत का चलना अवश्चक हो कोई ऐसा है कि एक वर्स में दिनों की नियूंतम संख्या निरधारित नहीं की गई है बदाईए इसमें से जरा इलिमिनेट कीजिए इसको पर ये जरा भारत का सम्विधान एक वर्स में तीन सत्रों के लिए भारत के सम्विधान बोला गया है कि एक वर्स में कम से कम दो सतर जरूर होने चाहिए छे महीना का जादा जादा गैप हो सकता वैसे अपने देश में कितने सतर होते है एक होता है बजट सतर फरवड़ी में मानसून सतर अभी होगा जून जुलाई में और उसके पसाद से सीत काली सतर अभी संबर में ये तीन सतर होते हैं लगी सम्विधान में बोला गया कि कम से कम दो सतर जरूर छे मैने से ज़्यादा का गैप नहीं होना चाहिए सम्विधान में क्या कहा गया है छे मैंने से जादा का गैप नहीं होना चाहिए दो सत्रों में तो सम्विधान में तो तीन सत्र की बात ही नहीं की गई है तो दूसरा तो यहां पर गलत होना चाहिए तो दूसरा गुजरा काट दीजे, दूसरा गुजरा काट दीजे बीच में च्हेवेनी से ज़्यादा गैप नहीं होना चाहिए मा के निर्धारित वे धारित तो बिल्कुल नहीं है कहीं पर भी तीसरे का एंसर क्या हो जाएगा इसका एंसर हो जाएगा दोनों के दोनों statement यहाँ पर पहला और तीसरा सही दिया हुआ है दूसरा गलत दिया हुआ है सही से की जा कीजिए आपको नहीं आ रहा होगा तो भी आप कर ले जाएंगे थोरा थोरा भी पता होगा तो भी आप कर ले जाएंगे घराज सभा की लोग सभा के समान सक्तियां किस शेतर में है राजसभा और लोगसभा दोनों की समान सक्ती समान सक्ती अखिल भारतिय सेवाओं को गठित करने के विसेह में IAS इसे प्रिकार से IJS इंडियन जूरिसियल सर्विस का गठन किया जाना है क्या ये लोगसभा में हो सकता है राजसभा को कुछ अनन्य सक्तियां पराप्त हैं आपको पताया था मैंने जिसमें हैं नई अखिल भारतियों सेवाओं का सरजन तो ये तो राजसभा की विसेशादिकार वाली है तो पहला तो बिलकुल नहीं होगा संविधान संसोधन में क्या दोनों की सक्तियां बराबर है संविधान संसोधन में बिल्कुल है बराबर संविधान संसोधन किसी भी सदन में सुरू किया जा सकता है और उसमें दोनों की सक्तियां बिल्कुल समान होती है दोनों की सक्तियां बिलकुल सवान होती है सरकार को हटाने के बिसे में रायसभा की सक्तियां नहीं है क्योंकि लोक कन्फिडेंस मोसन और इस्वास परस्ताव के बल लोक सभा में लाया जा सकता है कौटियत भी प्रस्ताव प्रस्तूत करने के भी से में भी राजसभा की सकतियां नहीं है ये सब की सकतियां जो है ये लोग सभा के पास में इसका एंसर भी हो जाएगा सम्धान संसोधन वित्मंत्री संसद बजट प्रस्तूत करते हुए उसके साथ में मैंने कुछ दिन पहले निउस्पेपर डिस्कसन में जब मैं F.R.B.M. में परहा रहा था तो मैंने इसको डिस्कस किया था कि गुरू ये सवाल पूछा जा चुका है UPSC-PT में वित्मंत्री संसद बजट प्रस्तूत करते हुए उसके साथ अन्य प्रालेक भी प्रस्तूत करते हैं जिन में ब्रहद आर्थिक रूप रेखा विबरन The Macro Economics Framework Statement भी समरीत रहता है या पुर्वक्त प्रालेक निम्न आदेशन के कारण प्रस्तूत किया जाता है ये जो है ये बिरहद रूप से The Macro Economics Framework के स्टेटमेंट जो प्रस्तूत किया जाता है ये क्यों प्रस्तूत किया जाता है बजट के साथ में बताईए मुझे मैंने परहाया था F.R.B.M. तो मैंने बताया था कि B.R.B.M. पर P.T. में सवाल बहुती बिसिक सा पूछा गया था इसका एंसर क्या हो जाएगा पांच का एंसर क्या हो जाएगा इसका एंसर हो जाएगा F.R.B.M. एक्ट 2003 के तहएट में बजट मेनेजमेंट की बात की गई है दराजकों से उतरदायत और बजट प्रबंधन बजट मेनेजमेंट की बात की गई है इसी कारण से मैक्रो एकॉनामिक्स फ्रेमबर के स्टेटमेंट काफी सारे बितमंत्री महोदे को प्रस्तुत करना होता है बजट के साथ में इसलिए बजट लेंदी हो जाता है F.R.B.M. एक्ट के कारण से तिये सवाल U.P.S.C. का है बहुती सांदार सा सवाल F.R.B.M. के अंत में लगा हुआ है बजट मेनेजमेंट Financial Responsibility and Budget Management Act इसी बजट मेनेजमेंट सबसे U.P.S.C. ने सवाल फ्रेम कर दिया बेसिक चीजों को आप पढ़ते नहीं हवा हवाई चीजों को पढ़ते रहते हैं कठीन सवाल जरूरी नहीं के एक्जाम में पूछे जाते हैं कठीन उसको आसान सवाल को बनाया जा सकता है अगर वो बेसिक से पूछ लिया जहां पर आपका ध्यान नहीं गया है तो भारत के किसी राजी के विधान सभा के संदर में आपको बताना है वर्स के प्रथम सत्य के प्राराम है राजपाल सदन के सदस्यों के लिए प्रतेग सभा ले करता है जो पारमपर एक संदर में राजपाल करता है जब किसी विसेश्ट विषय पर राजब इधान मंडल के पास कोई नियम नहीं होता तो उस विषय पर वह लोक सभा के नियम का पाछन करता है इसका एंसर क्या हो जाएगा बंधो इसका एंसर हो जाएगा C एक और दो दोनों के दोनों सही दिये हुए हैं अगला करते हैं अर्टकल 176-1 के अंसार राजपाल विधान सभा के लिए परतेक साधार नेरवाचन के पसाथ प्रथम सत्य के आराम में संबोधन करता है अभी राशपती महोदे संबोधन करेंगे लोकसभा के सत्र को जब सुरू होगा और हर बरस जब बजट सत्र सुरू होता है उससे पहले राशपती महोदे का संसद के नाम से संबोधन होता है क्योंकि राश्पती महोदे जो है वो संसद के अंग है संसद के कितने अंग है गुरू इसके तीन अंग है एक है लोकसभा एक है राजसभा और एक है प्रेसिडेंट आफ इंडिया इन तीनों चर्णों से जब कोई नियम या कानून गुजरता है तब जाके वो अधिनियम बन पाता है कोई बिल तीनों चर्णों से गुजरेगा अगर लोकसभा में शुरू हुआ तो राजसभा में जाएगा अगर राजसभा में शुरू हुआ तो लोकसभा में जाएगा उसके पर साथ प्रेसिडेंट आफ इंडिया के पास में चला जाता है यह सब बेसिक कॉंसेप यह आपको किलियर होने चाहिए एक्जाम में जाने से पहले एक्जाम में कन्फूजन हो सकता है संसद निरहरता निवारन अधिनियम 1959 कई पदों को लाव का पद के अधार पर निरहरता से छूट प्रदान करता है लाव का पद के अधार पर उपर युक्त अधिनियम पांच व किया गया था राजपती महोदे की द्वार उनके कैंडिडेटर को रद कर दिया गया था लाव के पद के अधार पर लाव का पद होता है कि आप मंत्री भी है आप मंत्री भी है उसी के साथ साथ आपने कोई और एक पद धारन किया हुआ है उसको लाव का पद कहा जाता है तो पसाथ से राजपती महोदे ने क्या किया था एलेक्सन कमीशन आफ इंडिया के रिकमेंडेशन का अधार पर 2018-19 के आसपास उन सभी को रद्द कर दिया था उसी के पसाथ UPSC ने सवाल को पूछा था लाव का पत की चर्चा सम्विधान के आर्टिकल 104-105 में किया गया भी मैं दिखा दूँगा लेकिन लाव के पत को सम्विधान में कहीं पर भी परिवासित नहीं किया गया है अगर आपको इस statement में, ये भी आपको मैंने सिखाया था कुछ दिन पहले ही कि सम्विधान में डीटेल में परिभासित नहीं किया गया है चीजों को मैंने बताया था कि ये concept है छोटा सा आप question को eliminate कर सकते हैं इसाधार पर कि मैंने क्या बताया था कि सम्विधान में किसी भी चीज़ को डीटेल में परिभासित नहीं किया गया है देखे यहां पर क्या लिखा हुआ है लाब का पद भारत के समिधाने भली भांती परिभासित किया गया है ऐसा तो कते ही नहीं है तो हमें नहीं पता पहला दूसरा क्या है गुरू तीसरा स्टेट्मेंट काट दीजी इसका एंसर निकल करा जाएगा एक और दो जब भी इस त समिधान परिभासित तो बहुत सारी चीज़ों को नहीं किया गया और एक्च्यलियम् पूछे ते किसी बीछीजों को डिटेल परिभासित नहीं किया गया है उसके अधारपर एक स्टेट्मेंट काटा हमने और निकल के रहा गया सामाने तोर पर मैं बारबार रियूज करा generally समिधान में किसी चीज़ को detail परिभासित नहीं किया गया इसका answer क्या हो जाएगा कथन 1 सही है क्योंकि article 192.1 और article 191 में इसमें है कि राजियों के लिए और 102 में है संसद के लिए क्या है लाब का पदिशब्द की चर्चा की गई है और उसके अधार्प निढ़रता को तै किया गया है लेकिन उसको परिभासित नहीं किया गया है धन विद्यक के समद्ध बताना है किसी बिलको धन विद्यक कौन सा सही नहीं है ये बताना है ध्यान से देख लिया कीजिए सही नहीं पूछा गया है किसी बिल को धन विर्यक्ताब माना जाएगा जब इसमें केवल सभी केवल यही होगा लगातार यह सब जो सब्दों होते हैं लगातार केवल सभी यह सब वर्ड एलिमिनेट करने के लिए आपको काफी मदद करेगा एक्जाम में केवल किसी कर्क अधिरोपन उल्मूनन माफी परिवर्तन या विनमे से समदित प्रावधान हो सकते हैं मनी बिल में मनी बिल 110 में केवल कर्ण से जुरे हुए प्रावधान हो सकते हैं धन विद्यक में भारत की संचित निधी एवन भारत की आकस्मिक निधी की अभी रक्षा से सम्मंधित उपवंध होते हैं भारत की संचित निधी और भारत की आकस्मिक निधी दोनों से सम्मंधित प्राबधान होता है क्या धन विधियक में 8.110 में ज़रा इसका एंसर देखते हैं, option देखते हैं, एंसर देखते हैं वही क्या है अगला statement है धन विधियक भारत की आकस्मित निधी से धन के इन्वियोजनस से सम्मधित होता है धन प्लाय सरकाराद धन को उधार लेने या कई की प्रत्याभूती देने के विनमें से संद्धित होता है यहां पर यह C जो है ये गलत हो जाएगा क्योंकि धन का विनियोजन भारत की संची निध ses होता है इसलिए कफन C सही नहीं है जब कि कफन A, B और D सही है इसलिए जब मैंने आपको Elimination सिखा है तो मैंने बोला कि सामाने तोर पर केवल सभी लगातार पिछले पूरे वर्सों में बरता ही रहा है कम ही होता रहा है ऐसे वर्ड सामाने तोर पर आप Eliminate कर सकते हैं लेकिन 100% Elimination इसके अधार पर नहीं कर सकते हैं आप इस तरह के सवाल जब होता है तो उसको ध्यान से देखा कीजिए क्या लिखा हुआ है क्या नहीं और उसके अधार पर एंसर को तै किया कीजिए अब ज़रत धन विधियक को भी समझ लीजिए समिधान का उचित 110 के तहते धन विधियक का विविन उबंदों वर्नन है कोई विधियक धन विधियक समझा जाएगा यदि वह निमर्खित सभी या किनी विश्यो शमबंदित माना जाता है किसी कर का धिरोपन कोई कर लगाया गया है उत्सादन परिहार परिवरतन विन में विनिम क्या ग्याःत, उसमें मनी भीला जाएगा, भारसरकारदा धन उधार लेने या कोई प्रत्या भूती देने का विनिमम, अथ्वा भारसरकारदा उधार ली गई या ली जाने वाले किन ही वित्ति ए ब्यादताओं से समधित विधी का संसोधन, इन सभी चीयों से समधि होता है धन विधयक आपका आर्टिकल 110 में इसकी चर्चा की गई है और आर्टिकल 117 में वित विधयक की चर्चा की गई है सभी वित विधयक धन विधयक होते हैं सभी जो धन विधयक है वो वित विधयक नहीं होता है जो फाइनेंस बिल होता है इसे मनी बिल मनी बिल प्लस न बिल में money bill प्लस normal बिल दोनों की चर्चा होती है इसको ज़रा ध्यान रखिएगा ये finance बिल और money bill के बारे में article 110 और article 117 इसको ध्यान से परकर exam में जाईएगा सामाने तोर पर सवाल पूछे जाते हैं बिधान सभा की अध्यक्ष यदि बिधान सभा का कोई सदस नहीं रहता है या रहती है अपना पद रिक्त कर देगा या रिक्त कर देगी बिधान सभा की कोई ध्यक्ष अगर अपने पद पर नहीं है तो अपना पद छोड़ देगा वो अगर वो सदस नहीं है तो जब कभी विधान सभा का विटन किया जाता है तो अध्यक्ष अपने पद को तुरंत रिक्त कर देगा या कर देगी जैसे अभी संसद का विटन हो गया था लोक सभा का विटन हुआ था तो ओम बिरला जी ने तुरती अपने पद को छोड़ दिया क्या बताइए मुझे इस कै अगले लोक सभा के गठन तक वो अपने पद पर बने रहते हैं लोक सभा का विटन हो गया है तो अपने पद से हट नहीं जाते हैं विधान सभाक अध्यक्ष उपाध्यक्ष नेमलिकित मामलो अपना पद रिक्त करेगा यदि विधान सभाक सदस नहीं रहता है अपना पद रिक्त कर देगा किसी भी समय यदि वा सदस अध्यक्ष है तो अध्यक्ष को संबोधित करके अपना त्याग पतर दे सकता है और व के पस साथ से एंड करेंगे हम लोग क्या है कि भारत की संसद के संधर्म नीमि से कौन सी संसद्य चमिति इसकी समिक्षा करती है और सदन को सुचित करती चाहिए कि जो वीनिमेन नियम उपनियम उप विधिया दी बनाने के सक्तिया संभिधान दारप्रदत है यह संसद' दार dra प्रतिय युद्ध है उसका कारिपालिका दौरा या प्रत्ययोजन डेलिगेशन के परदी के भीतर उचत प्रियोग हो रहा है। यह सब काम की समीति का होता है। यह अधिनस्त विधान संबन्दी समीती होती है, जो इन सभी चीयों को तै करती है, संसद का जो चैप्टर है, चैप्टर नमर 22 लक्षमी कांथ से, उसको 2-3 वार परिएगा, पूरे लक्षमी कांथ का सबसे बरा चैप्टर यही है, करीम 80 पेज में यह चैप्टर है, बहुत ही बरा चैप्टर है, लेकिन इस चैप्टर के सभी भाग इंपोटेंट है, आप देखी सकते कितना सारा सवाल पूछा जाता है, तो आपके पीटी एक्जामने से लिए पूछा जा सकता है, क्योंकि वो छोटे मोटे प्रावधान होते लेकिन वहाँ से सवाल पूछे लिया जाता है, चुकि यह डेलिगेशन वाला जो है न, यह चर्चा में था उस समय, करेंट अफ्यर में, इसलिए उसमें पूछा गया था, देखें क्या है इसमें, वी नियम, नियम, उपनियम, निमावली बनाने के लिए संसद, अथवा सम्मिधान द्वारा, कारिपालिकों को प्रदत सक्तियों का उप्योग, भली भांती हो रहा है, या नहीं, इस पर अधिनस्त विधायन समीधी, विचार करती है और प्रतिवेदन देती है, दोनों सद्रों में समीधी के सदस संख्यां 15 होती है, इसका गठन ने से तिरपन में किया गया था, अता भी भी कल्ब यहां पर बिल्कुत सही दिया गया है, लास्ट शवाल करते हैं, उसके पसाथ एंड करेंगे हम लोग, कि पहली लोक्स वहां विपक्ष में सबसे बरी रालतिक दल सौतंतर पार्टी थी, सौतंतर पार्टी के गठन किसने किया था, किसने किया था, सी राजगोपाला चारी जी ने, राजा जी ने किया था, लोगसभाब नेता प्रतिपक्ष को सरप्रथम 1969 में मानेता दी गई आपने अगर भारत का इतिहास परहा है आजादी के बाद भाला जो 12th की पॉलिटी में है तो वहाँ पर आपने परहा होगा कि कॉमनिस्ट थे भारत में पहले विपक्षी दल कॉमनिस्टों को थोड़ी बहुत सीट मिले थी बाग ये सभी सीटों पर नहरूजी विजय हुए थे तो बताइए क्यों सा होगा पहला सही है क्या लोगसभाब ज़दी किसी दल के नियूंतम 75 सद से ना हो उसके नेता को नेता प्रतिपक्ष के रूपे मानिता नहीं मिलती है नहीं भई 75 नहीं है तो 10 परसेंट का नियम है तो तीसरा भी गलत होना चाहिए इसका एंसर क्या हो जाएगा बंदों तीसरा भी गलत है और पहला भी गलत है क्योई कॉमनिस्ट थे वैसे भी अगर आप तीसरा भी काट देते तो भी एंसर निकलाता तो भी एंसर निकलाता कि दूसरा सही होगा क्योंकि 10% कम से कम चाहिए तभी जाके आप नेता विपक्ष में सामिल हो सकते हैं देखें आप लिखाओ Communist Party of India था पहली विपक्ष की पार्टी कम से कम होना चाहिए तो इसको ध्यान रखेगा आज का वीडियो यहीं पर एंड करते हैं कैसा लगा है जरूर बताइएगा इसको continue मैं तभी करूँगा जब आप सभी लोग पसंद करें इसको अच्छे तरीके से बहुत benefit होगा आपको देखिए इन सवालों के एक वार खुद से भी कीजिएगा मेरी बात थोड़ा से फॉलो कर लीजिए मुझे भी अच्छा लगेगा कि आप कुछ कर रहे हैं मैं जब परता हूँ तो सवाल आपको सुनाई देता है और असपस्ट मैं परता हूँ रुक रुक कर परता हूँ तो आपको समझ में आ जाता है लेकिन जब आप इसी भासा में इंगलिस में भी इंगलिस मीडियम के बच्चों के लिए मैं कह रहा हूँ अगर इंगलिस मीडियम में भी इसी सवाल को आप परहेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा खुद से अगर आप पहली बार पढ़ रहे होंगे तो इसलिए मेरा परहाया हुआ वीडियो का परहा हुआ इसके लावा एक बार दो बार खुद से भी ट्राइ किया कीजिए इनको लिखने का, इनको पढ़ने का परकर इनको हल करने का जब आप खुद से try करेंगे तो आपके अंक ज़्यादा इसमें नहीं आएंगे आपके गलत ज़्यादा होंगे इसमें ठीक है क्योंकि मैं सब्द घेर देता हूं गलत को काट देता हूं सही को काट देता हूं यह technique मैंने develop कर ली है आप भी develop कर सकते हैं ठीक है, thank you so much आप सभी का वीडियो देखने के लिए वीडियो को share कर दिया कीजिए